हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अनुपम और स्वागत करती हूं आपका अपने channel Indian youtuber Anupam Shukla में। फ्रेंड्स, जैसा आप देख रहे हैं, आज हम बनाने वाले हैं सूजी से केक, जो रवा केक होता है उसे हम बनाने वाले हैं। और ये तुरंत बनके तैयार हो जाता है। बहुत ही बनाना आसान है। जब भी केक खाने का मन हो फटाफट से हम इसे बना सकते हैं, कोई ज़्यादा देर भी नहीं लगती है और बड़ा ही टेस्टी बनके तैयार हो जाता है। बच्चे अक्सर जिद करने लगते हैं केक के का, तो हम आसानी से इसे बना सकते हैं। इसके लिए हमने ले लिया है एक कटोरी दही। मेरा फ्रेश दही है। केक बनाने में हमेशा फ्रेश दही लीजिए। और अगर खट्टा होता है दही तो बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनता है हमारा केक। तो हमें फ्रेश दही लेना है, ताज़ा दही लेना है। और हमने जिस कटोरी से हमने दही लिया है उसी कटोरी से समान मात्रा में ही हमने चीनी ले ली है और इसे हमें इस तरीके से घोलना है। आप इसी टाइम पे इसमें अगर आप घी डालना चाहें, बटर डालना चाहें तो इसी टाइम पे आप डाल सकते हैं। मैंने घी और बिना बटर के बनाना है, बनाया है, तो मैं घी और बटर बिल्कुल भी नहीं यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसी टाइम पे आप घी या बटर भी डाल सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमें इस इतना फेंटना है कि हमारी चीनी जो है अच्छे से घुल जाए, एकदम इसी में मेल्ट हो जाए। अब हम इसमें सूजी ऐड करेंगे। सूजी को मेरे बड़े दाने की थी तो हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। आपके छोटे दाने की हो, महीन दाने की हो तो आप उसे ग्राइंड करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे वनीला एसेंस, एक चम्मच, छोटा चम्मच। फ्रेंड्स, अगर आपके पास वनीला एसेंस नहीं है तो आप यहाँ पे इलायची पाउडर यूज़ कर सकते हैं। इलायची पाउडर डालने से भी बहुत गजब, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, बहुत ही मस्त लगता है ये केक। तो इस तरीके से हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के अगर आपको ये बैटर गाढ़ा लग रहा हो तो आप इसमें इसी समय दूध ऐड कर दीजिए। मैं तो इसे क्या करूँगी, अभी आधे घंटे के लिए रेस्ट होने, रेस्ट के लिए रख देंगे कि जिससे सूजी का जो दाना है वो अच्छे से फूल जाए, अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद हम बनाएंगे। इसे हम आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे। आधे घ-, और तब तक हम क्या करते हैं, जो हम रखेंगे कढ़ाई। आप कुकर में चाहें तो कुकर में भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। हमने केक बनाया था तो कढ़ाई मेरी रखी हुई थी, मैंने सोचा उसी में बना लेती हूँ। कढ़ाई रख दी है, उसके ऊपर हमने रख दिया है एक कटोरी। आपके पास अगर स्टैंड है तो आप स्टैंड रख लीजिए। आधा घंटा हो चुका है, देखिए सूजी हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है। फ्रेंड्स, आज हम बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा का यूज़ नहीं करेंगे। तो देखते हैं, देखिए हम क्या यूज़ करने वाले हैं।
और हमारा जो बैटर है बहुत ही अच्छा बनके तैयार होगा हमारा केक। हम इसमें यूज़ करने वाले हैं इनो। हमने ये ग्रीन कलर का इनो लिया है, अगर नींबू वाले फ्लेवर का। अगर आप आप इसमें कभी भी कोका कोला जो आता है इनो, वो मत यूज़ कीजिए, वरना एक केक में आपका कोला का टेस्ट आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें हमेशा ग्रीन वाला ही इनो यूज़ करना है। इसमें हमने तुरंत थोड़ा सा डाल दिया है दूध, जिससे कि बैटर अच्छे से फूल जाए। थोड़ा सा मुझे गाढ़ा लग रहा है तो हमने थोड़ा सा दूध और ले लिया। अब हम ये बैटर को तैयार कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद। उसके बाद हम इसे बेक होने के लिए रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा रखना है ना बहुत पतला रखना है हमें बैटर को। अरे जिस सेम जैसे हम मैदे का केक बनाते हैं, हमें सेम प्रोसेस वही करनी है, बस हम सूजी का यूज़ कर रहे हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे। आप अगर चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स से भी टेस्ट अच्छा आता है। ये हमने टूटी फ्रूटी इसमें ऐड कर दी, क्योंकि मैं इसे बच्चों के लिए बना रही हूँ उनकी फरमाइश पे, तो उन्हें बच्चों को तो टूटी फ्रूटी ज़्यादा ही पसंद होती है, ड्राई फ्रूट्स कम पसंद होते हैं। ये हमने अब हम ले लेंगे एक बाउल, जो केक टिन हम ले लेंगे, मेरा एल्युमिनियम का है। इसमें हम पहले ही ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, पहले चारों तरफ इसको अच्छे से इसमें हम ऑयल लगा लेंगे और उसके बाद हम इसमें लगा देंगे बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप यहाँ पे मैदे का इस्तेमाल कर सकते हैं, आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि जो हमारा केक है आसानी से निकल जाए। तो हमने बटर पेपर लगा दिया है। अब उस पर उस पर भी हम ऑयल थोड़ा सा ग्रीस कर देंगे, लगा देंगे चारों तरफ से हम ऑयल इसमें लगा देंगे, जिससे हमारा केक है जो बहुत ही आसानी से निकल जाए, उसमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ये इस तरीके अब हम इसमें जो हमने बैटर बना के रखा है उसको हम इसमें डाल देंगे केक टिन पे। इस तरीके से हम इसमें डाल देंगे। हमने आप फ्रेंड्स आपने देखा हमने इन उसका बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं किया है। कुछ लोग कहते हैं कि हाँ इनो इस्तेमाल करने से कोई टेस्ट अलग हो जाता है, ख़राब आता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इनो डालने से टेस्ट ख़राब नहीं होता है, हमारा केक बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो हो जाएगा। फ्रेंड्स ये देखिए हम इसको इस तरीके से डेकोरेट कर लेंगे, जिससे कि देखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगे, बहुत ही अच्छा केक देखने में ही स्वादिष्ट लगे। कहा जाता है कि कोई भी डिश बनाओ तो सबसे पहले हमारी आँखें उसे खाती हैं, उसे उसका स्वाद लेती हैं। तो देखने में जो चीज़ अच्छी लगती है तो वो खाने में भी उतना ही टेस्ट देती है। तो हमें इस तरीके से सर्व करना चाहिए, ऐसे खाना बनाना चाहिए जिससे कि हम किसी के सामने रखें तो वो पहले आँखों से खाए, उसके बाद ही वो टेस्ट ले। जब आँखों से अच्छा लगता है तो टेस्ट भी अच्छा हो जाता है, हमारी थिंकिंग बन जाती है। ये देखिए हमने कढ़ाई जो हमने रख दी थी, आधे घंटे से तीस चालीस मिनट हो चुके हैं। कढ़ाई मेरी अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, एकदम लो कर देंगे और हम ये बाउल को उसमें रख देंगे और कम से कम 40 से 45 मिनट तक इसे हम इस तरीके से बेक होने देंगे। इसमें बिल्कुल भी हमें बोलना नहीं है, 45 मिनट तक बिल्कुल भी इसे हमें खोलना नहीं है। अच्छे से वो धीमे धीमे बेक होता जाएगा, तभी केक हमारा अच्छा बनेगा। मेरा केक तो बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ था। फ्रेंड्स देखिए हमने गैस को बंद कर दिया है और बंद कर दिया था और उसके बाद इसको हम रख दे। देखिए चारों तरफ से हमारा केक ने छूट चुका है। अब हम देखिए इसको एक प्लेट में निकाल निकाल ले रहे हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, ब्राउन ब्राउनी ब्राउनी कलर आया है। बहुत ही इसके देखने से लग रहा है केक बहुत अच्छे से पक के तैयार हुआ है। देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है, बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट भी, स्पंजी भी सब बना है, अच्छे से फूल हो गया है। ये देखिए इस देखने में कितना यमी लग रहा है, वाह बहुत ही मज़ेदार लग रहा है और सच में बहुत ही अच्छा केक बनके तैयार हुआ था फ्रेंड्स। तो इसे हम कट करते के अब सर्व कर रहे हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, जो थोड़ा सा भी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और ऐसी वीडियो अगर आपको देखनी है तो मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इस तरीके की यूज़फुल वीडियोस लाती रहती हूँ। देखिए हमने कट कर दिया, कितना स्मूथली कट चुका है फ्रेंड्स। आ देख कट करने के तरीके से ही आपको लग रहा होगा बहुत अच्छे से केक हमारा बेक हुआ है। ये देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। ये तोड़ के हम आपको दिखा रहे हैं कितना यमी और डिलीशियस बन के तैयार हुआ है केक। फ्रेंड्स केक हम देखिए बेटे ने मेरे टेस्ट करके बताया उसको कैसा लगा। ये देखिए आप खुद देखिए कितना मज़ेदार इनको लगा।
दोनों बच्चों ने मेरे खाया। मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर करूं तो आपको पता चलेगा कितना अच्छा बना है केक। सब बड़े चाव से खा रहे हैं। ये देखिए, ये मेरी छोटी रानी है, ये मेरी बिट्टू है। ये भी देखिए केक का टेस्ट ले रही है, ये भी अभी भैया की नकल करेंगी। ये देखिए कितना यम्मी बता रही हैं, बहुत ही यम्मी, सच में बहुत ही यम्मी बनके तैयार हुआ था केक। तो फ्रेंड्स, केक बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा, comment करके बताइएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। बाय।